हेलो, आवाज़ जा रही है क्या? आप लोग एक बार बता दीजिए, उसके बाद फिर।
आवाज़ जा रही है क्या? आप लोग एक बार बता दीजिए उसके बाद।
तो चलिए, जितने <clears throat> मुझे लगता है आवाज़ जा रही है, है ना?
चलिए जितने <clears throat> मुझे लगता है आवाज़ जा रही है।
जितने लोग जुड़े हैं सबसे पहले आप लोग वीडियो को शेयर कर दीजिए, और जो साथी जो है अभी तक नहीं जुड़ पाए हैं उनको कहिए कि यदि वो पढ़ना चाहते हैं तो आ, जुड़ सकते हैं, हाँ स्वागत है उनका। तो आप लोग जल्दी जल्दी से शेयर कर दीजिए, देन इसको हम लोग स्टार्ट करेंगे। तो दो मिनट है आपके पास, आप प्लीज़ आप लोग एक बार शेयर कर दो। शेयर कर दीजिए आप लोग, फिर इसको हम लोग प्रोसीड करेंगे आगे। गुड इवनिंग जूही, शेयर कर दो आप भी अपने स्टूडेंट लोग के साथ। गुड इवनिंग संजना। आप लोग बस दो मिनट का समय है, आप लोग एक बार शेयर कर दीजिए, फिर हम लोग इसको आगे बढ़ाएंगे। जिनको लाइव क्लास करना होगा वो जुड़ जाएंगे, मुझे जहाँ तक यकीन है, क्योंकि आज से मैंने शेयर करना बंद कर दिया है। जिनको पढ़ना होगा वो तो यूट्यूब पे मैंने वीडियो शेयर कर दिया था कि आप लोग जुड़ जाइएगा स्वतः।
चलिए, सात लोग हमारे साथ जुड़े हैं तो लेकिन सात लोग में से कोई कुछ बोल नहीं रहे हैं, तो कोई बात नहीं, हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आ, बात करते हैं, आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं अकबर के बारे में। तो चलिए फिर आप हमारे साथ कलम और कॉपी उठा लें, जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं कि आप हमारे साथ लिखते चलेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। Good evening Priyanka. अच्छा, आपके तो कोई दोस्त नहीं है तो आपको मैं कह भी नहीं सकता शेयर करने के लिए। तो बाकी जो अन्य लोग हैं प्लीज़ एक बार शेयर कर दीजिए। हाँ, आप लोग जल्दी से शेयर कर दें और इसे हम लोग अब स्टार्ट करेंगे। गौतमी कुमारी, अच्छा आप आज पहली बार आए हो शायद क्लास करने। Good evening. चलो तो स्टार्ट करते हैं फिर, जैसे जैसे लोग आएंगे अपना फिर वीडियो उनको पीछे देख कर करना काम करना होगा। तो हम लोग बात करने वाले थे अकबर के बारे में, ठीक है। चलिए हेडिंग दे दीजिए आप, अकबर। अकबर अकबर का यदि हम लोग सबसे पहले इसके टाइम के बारे में बात करें कि कब से कब गद्दी पर है, तो लिख लीजिएगा 1556 से लेकर 1605 तक। पूरे पूरे मुगल पीरियड का, पूरे मुगल पीरियड का जो है वह सबसे इम्पोर्टेंट शासक है, सबसे important, most important ruler of whole Mughal dynasty, whole Mughal empire या डायनेस्टी व्हाटएवर। अब देखिए यहाँ से आपसे कम से कम चार से पाँच सवाल पूछे जाते हैं। मिडिवल इंडिया यदि किसी भी पेपर में है, आप किसी भी एग्जाम में जाते हैं तो अकबर से सवाल नहीं हो ऐसा हो ही नहीं सकता है। अकबर से सवाल पूछना बहुत लाजमी है क्योंकि इसका टाइम जो है सबसे बड़ा है। आप देख सकते हो 1556 से लेकर 1605, यदि इसको 55 कर देते हैं तो इधर हमारे पास 35 साल हो जाता है, प्लस 5 साल उधर 40, यानी कि 39 इयर्स जो है यह रूल करता है। तो एक पर्याप्त समय है अपना इतिहास क्रिएट करने के लिए। आपको पता है कि बाबर 4 साल तक ही गद्दी पर है, लेकिन बाबर के बाद हुमायूं आया तो 1540 से लेकर 1530 से लेकर 1540 तक और फिर 1555 से 56 तक।
तो यहाँ पर ये 15 साल है, 1530 से 45, और उधर जो है एक साल है, तो 10 से 11 साल ये रूल करता है। बट Akbar का टाइम देखेंगे तो काफ़ी लंबा है। चलिए इसमें आ, सबसे पहले यह लिखते हैं कि Akbar जब गद्दी पर बैठा तो हेडिंग दीजिएगा Akbar के समक्ष समस्याएँ। Akbar के समक्ष समस्याएँ, जो उसके सामने जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आया, जैसे मान लो कि कोई भी गद्दी पर बैठेगा तो उसके समय कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स रहेंगे। तो Akbar के समय क्या-क्या रहा लिखिएगा। पहला पॉइंट कि जिस समय Akbar का राज्याभिषेक हुआ तब उसकी आयु मात्र 13 वर्ष और 4 महीना थी। यह सवाल नीट के एग्जाम में भी पूछा गया है। जब वह गद्दी पर बैठा, जब उसका कोरोनेशन हुआ, अंग्रेजी में राज्याभिषेक को कोरोनेशन कहते हैं, जब उसका कोरोनेशन हुआ तो वह 13 साल और मात्र 4 महीने का था। 13 वर्ष 4 माह, 13 वर्ष 4 माह का था। लिखिएगा, Akbar के लिए राज सिंहासन गुलाबों की सेज नहीं था, अनेक राजनीतिक समस्याएँ उसके समक्ष थी। 13 वर्ष 4 महीने की उम्र में उसका राज्याभिषेक कलानौर नामक जगह में हुआ। कलानौर नामक जगह में हुआ। उस समय की राजनीतिक स्थिति के बारे में बात करें तो बी ए स्मिथ ने लिखा है, स्टेटमेंट पूरा लंबा है तो मैं लिखता हूं, आप लिखते चलेंगे। He could not be said to possess लिखते चलेंगे, any kingdom, any kingdom, the small army under the command of the small army under the command of Bairam Khan merely held a precarious precarious hold by force on certain district, hold by force on certain districts of the Punjab of the Punjab, and that army itself was, and that army itself was not to be trusted, not to be trusted implicitly. देखिए बी ए स्मिथ का इस स्टेटमेंट को आप लोग याद रखिएगा। आपसे डायरेक्टली यदि स्टेटमेंट दे दिया जाए और आपसे पूछा जाए कि यह स्टेटमेंट जो है अवस्थी साहब कौन सा बुक से आप पढ़ा रहे हो, बुक तो मेरे पास चार पांच है, आप बताओ कौन सा बुक जानना चाहते हो। गलत बात है, टॉपिक से अलग था, फिर भी आप हिंट दे सकते हो। एंड में क्वेश्चन किया था पर आपने मेरे क्वेश्चन का आंसर नहीं दिया जी, गलत बात है। गुड इवनिंग यार। आप देखो मिडिएवल इंडिया पढ़ना है तो मैंने इतनी सारी किताबें पढ़ा रही है। अब आप यहाँ पर अब देखो ये सवाल अब मत कीजिए। अब मैंने कई बार बताया, आप एस के पांडे पढ़ना चाहते हो कि हरिश्चंद्र वर्मा पढ़ोगे कि उपिंदर सिंह पढ़ना चाहते हो, <coughs> सॉरी, या आप मीनाक्षी खन्ना पढ़ो, या आप इग्नू का किताब पढ़ो, या फिर आप बी डी महाजन की किताब पढ़ो, आपको जो दिल करता है आप पढ़िए। मैंने सजेस्ट किया था सतीश चंद्रा पढ़ने के लिए और हरिश्चंद्र वर्मा। बाकी आपको जिस किताब से समझ में आता है उस किताब से पढ़िए, है ना। और मैं कई किताबों को पढ़ करके जो हमारे पास कंटेंट होता है वो देता हूँ, क्योंकि हमें तो अब ज़्यादा बेस्ट देना है आपके लिए, राइट। तो अब मैं ये नाम गिनाऊँ तो फिर आपके लिए समस्या होगी और हमारे लिए भी। तो लिखेंगे ये, यह पॉइंट आप लिख लीजिएगा, ठीक है। चलिए <clears throat> आगे लिखिएगा, उस समय महमूद आदिल शाह का सेनापति, उस समय महमूद आदिल शाह का सेनापति हेमू अकबर के लिए सबसे बड़ा खतरा था। महमूद, आपको पता है महमूद आदिल शाह हमने बताया था सूर डायनेस्टी का ही शासक था, पीछे में हम लोग किए थे इससे पहले वाले लेक्चर में, जब हम लोग सूर डायनेस्टी और इट्स पॉलिटिकल हिस्ट्री की बात कर रहे थे तो वहाँ पे हमने इसके बारे में बात किया था। नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा, बंगाल में, बंगाल की बात हो रही है चूँकि उत्तर भारत में अब पहली बार साम्राज्य कायम होगा और बंगाल के बगैर क्या कल्पना की जा सकती है? बिल्कुल नहीं। तो लिखिएगा, बंगाल में अफगान, राजपूताना में राजपूत, ठीक है, बंगाल में अफगान थे यहाँ पर कब्जा किए हुए। ये कब की बात हो रही है? यह बात हो रही है जब Akbar गद्दी पर बैठने वाला है तब, क्योंकि यह चीज़ क्लियर होना ज़रूरी है। आप ऐसे ही लिखते चलेंगे, चूँकि मेंस में आपको लिखने के लिए हो सकता है, आप लोग यदि पीसीएस की तैयारी करते हो तो हेल्प करेगा, और नेट चूँकि डेप्थ में तो पूछता ही है। तो Akbar जब गद्दी पे बैठा तो उस समय बंगाल में जो है अफ़गानी लोग रूल कर रहे हैं और राजपूताना इलाका में राजपूत लोग। राजपूताना जो इलाका होगा वहाँ पे राजपूत लोग कर रहे हैं, ठीक है। और आगे लिखिएगा, मालवा और गुजरात स्वतंत्र हो गया है, मालवा और गुजरात अपने आप को स्वतंत्र कर लिया है और दक्कन के राज्य आपसी झगड़ों में व्यस्त हैं, और दक्कन के राज्य आपसी झगड़ों में व्यस्त थे। तो यह मोटा मोटी हो गया, दक्षिण भारत का हो गया, यह राजस्थान वाला इलाका हो गया और यह बंगाल वाला इलाका हो गया, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा, Akbar के राज्याभिषेक के कुछ ही दिनों पश्चात शाह अबुल माली ने, शाह अबुल माली ने विद्रोह कर दिया, लेकिन इस विद्रोह को बैरम खां दबा दिया। अब चूंकि जब मुगल साम्राज्य कायम हुआ और अब यहाँ पर Akbar गद्दी पर जब बैठा हुआ है तो ऐसा नहीं है, चौदह साल चार महीने का मात्र है, तो अभी जो है इसका प्रशासन, उसकी देखभाल बैरम खां कर रहा है। तो जो भी रिवोल्ट भी होगा उसको दबाने का काम भी बैरम खां ही करेंगे। इसलिए बैरम खां जो है <clears throat> Bairam खां जो है इस रिवोल्ट को, शाह अबुल माली के रिवोल्ट को दबा दिया। नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा, इसके पश्चात सिकंदर सूर ने भी उपद्रव मचाया था, लेकिन उसको भी दमन कर दिया और तीन साल बाद उसकी मृत्यु हो गई। ये सब धीरे धीरे देखो पॉइंट तैयार हो रहा है, इधर से इधर से चारों तरफ से। अब यहाँ से जब बाउंड्री खींचा जाएगा तब आपको समझ में आएगा, फिर यहाँ पे टू द पॉइंट आएंगे Akbar पे कि उसने क्या क्या किया है। अभी माहौल बनाना जरूरी है। माहौल बनाने का क्या मतलब है कि Akbar जब गद्दी पे बैठा है तो उस समय क्या क्या परेशानी है वो जानना जरूरी है, तब फिर चीज़ें आपको क्लियर होंगी। अन्यथा ऐसे ही आप डायरेक्ट Akbar पढ़ने लगेंगे तो फिर उतना मज़ा नहीं आएगा और फिर कॉन्सेप्ट नहीं बन पाएगा। नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा, हुमायूं की मृत्यु होते ही मिर्जा सुलेमान ने काबुल को घेर लिया था।
हुमायूं की मृत्यु होने के पश्चात मिर्जा सुलेमान ने काबुल को घेर लिया था और मुनीम खां को खुतबे में अपना नाम लिखने के लिए राजी भी कर लिया था। तो जैसे ही इस तरीके का एक्ट किया तो मिर्जा सुलेमान भी जो है मुगलिया सल्तनत का शत्रु बन गया। नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा, उसी प्रकार तारदी बेग, तारदी बेग भी विद्रोह करने लगा और उसने मेवात, दिल्ली और अन्य परगनों पर नियंत्रण भी स्थापित कर लिया। लेकिन इसके पश्चात क्या हुआ, बैरम खां ने उसको इतना मार मारा कि उसको अपने जान से हाथ धोना पड़ा। ठीक है, बैरम खां बहुत मजबूत व्यक्ति है, अकबर गद्दी पे भले बैठा हुआ है, उम्र कम है, एक्सपीरियंस कम है, लेकिन उसके पास जो आदमी है जो उस समय प्रशासन को संभाल रहा है वह बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस वाला आदमी है। ठीक है, अब अलग बात है कि आगे चलकर जो है अकबर इसी को मरवाएगा। ठीक है, तो यह तमाम तरह की जो है उसके सामने समस्याएं थी। क्लियर है? चलिए अब हम लोग आते हैं मोटा मोटी अकबर पे कुछ पॉइंट जो लिखना चाहिए हमें। अब सबसे पहले लिखिएगा डेट ऑफ बर्थ की बात करें अकबर की तो 15 अक्टूबर 1542, 15 अक्टूबर 1542। एक मिनट रुकें आप। चलिए 15 अक्टूबर 1542। पिता का नाम आपको पता ही है, जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर नाम है, पूरा नाम लिखना चाहे तो लिख लीजिएगा। पिता का नाम हुमायूं, यह बताने की ज़रूरत नहीं है मुझे। आगे लिखिएगा असेशन या कोरोनेशन। कोरोनेशन जो है इसका राज्याभिषेक का डेट है, यह बड़ा इंपॉर्टेंट है और उसका साल भी इंपॉर्टेंट है कि कितना साल में का था वो तो गद्दी पर बैठा था। यह वैलेंटाइन डे के दिन बैठा था, 14 फरवरी 1556 को गद्दी पर। कहाँ में? कलानौर में। कलानौर में, कलानौर कहाँ में? गुरुदासपुर पंजाब में।
ठीक है, आगे लिखिएगा, इसके बेटे का नाम लिख लीजिएगा, उसमें सलीम है। आवाज़ जा रही है कि नहीं?
कलानौर में कलानौर कहाँ में?
ठीक है, आवाज़ जा रही है। हाँ लिखिएगा, सलीम है। सलीम को आप लोग जहांगीर के नाम से जानते हैं, सलीम और अनारकली के बारे में आप लोग जानते होंगे। मुराद लिखिएगा, मुराद दूसरे बेटे का नाम, और तीसरा बेटा है जिसका नाम है दनियाल। अकबर का तीन बेटा है। अकबर भी कई सारा शादी करता है, है ना। चलिए इसी में आगे लिखिएगा, death of Murad in Deccan expedition. Murad जो है उसका डेथ हो जाता है दक्कन एक्सपेडिशन में। दक्कन पे जब आक्रमण करता है तब उसका 1599 में जो है उसकी मृत्यु हो जाती है। टीचर जो है अकबर के, उनका नाम लिख लीजिएगा, पीर मोहम्मद और बैरम खां। पीर मोहम्मद और बैरम खां, यह दोनों इंपॉर्टेंट है। आगे लिखिएगा, death of Daniyal happened in 1604 due to drugs addict. 1604 में इसका दूसरा बेटा भी मर गया, किसके कारण? ड्रग्स का जो है आदी हो गया था। अब देखो 1605 तक बाप खुद शासन कर रहा, सब बेटा को मरते हुए देख रहा, दोनों बेटा मर गया। अकबर मतलब जिंदा अकबर देख रहा आंखों से, वो मरता जा रहा, उसके दो बेटे मर गए। नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा, 1551 में गजनी के राज्यपाल के रूप में पहली बार औपचारिक दायित्व सौंपा गया। उसी समय उसके चाचा हिंदाल की बेटी रुकैया बेगम के साथ विवाह हुआ। इसका पहला विवाह जो है कहाँ हो गया था? इसके चाचा जो हैं हिंदाल, उसकी बेटी रुकैया बेगम के साथ। नेक्स्ट लिखिएगा, कोरोनेशन के दौरान भारत के बाहर मुगल साम्राज्य के अंतर्गत काबुल, कंधार और बदख्शां था। भारत के बाहर यदि और कौन-कौन प्रोविंस था जो मुगलिया सल्तनत में आता था, तो वह था काबुल, कंधार और बदख्शां। यह तो बाबर के समय से ही चलता आ रहा है, इस समय तक कंटिन्यू है। आप लोग जितने लोग 9 लोग जुड़े हैं, प्लीज़ आप लोग एक बार वीडियो को शेयर कर दो साथी, है ना, वीडियो को शेयर कर दीजिए।
आगे लिखिएगा, काबुल पर अकबर का स्टेप ब्रदर मिर्जा मोहम्मद हाकिम मुनीम खां के संरक्षण में शासन कर रहा था। लिखते चलेंगे तो बेहतर होगा। सर मैंने कर दी, ठीक है। बदखशा पर मिर्जा सुलेमान का अथॉरिटी था। नेक्स्ट पॉइंट, पॉइंट करते लिखते चलेंगे, यहीं से सब कुछ फैक्ट तैयार हो रहा है। कंधार पे ईरानियन रूलर की नज़र थी। नेक्स्ट पॉइंट, 1556 से 60 ईस्वी तक का काल बैरम खां के संरक्षण का काल माना जाता है। 1556 से लेकर 1560 का काल जो है, यह 4 साल का काल। अकबर 14 साल 4 महीने का है, यह 4 साल यानी कि 1556 से 60 तक का जो पीरियड है उस समय बैरम खां ही मूल तौर पे जो है शासन कर रहे हैं। अकबर जो है फॉर्मेलिटी के लिए है, इसलिए इस टाइम को बैरम खां के संरक्षण का काल भी कहा जाता है। बैरम खां शिया मत को मानने वाला था। आपको पता ही है कि पैगंबर मोहम्मद के निधन के बाद 4 जो खलीफा हुए और अंतिम जो लड़ाई हुई उस लड़ाई में सारे मुसलमान जो हैं दो हिस्सों में बट गए, शिया और सुन्नी में। तो बैरम खां जो है शिया मत का था, शिया मुसलमान। आगे लिखिएगा, हुमायूं उसे खान बाबा कहा करते थे। किसको? बैरम खां को। नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा, सरहिंद की विजय के बाद हुमायूं ने अकबर को युवराज और बैरम खां को उसका प्रोटेक्टर नियुक्त किया था। सरहिंद की लड़ाई जब जीता तब जाकर के बैरम खां को जो है अकबर का प्रोटेक्टर बना दिया। किसने? अभी बच्चा है तो प्रोटेक्टर की ज़रूरत पड़ेगी ना। उसके पिताजी ने, हुमायूं ने तय किया कि भाई बैरम खां जो हैं हमारे बेटे के प्रोटेक्टर होंगे, और गुरु भी बचपन से साथ में रख रहा है तो बहुत कुछ सीखने को भी मिला, तो इसे गुरु भी कहा है। आप वीडियो को शेयर कर दो, ये तो जितने लोग हैं प्लीज़ आप लोग एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए आगे, आगे लिखिएगा। अब लड़ाई की यदि बात कर लें तो लड़ाई को चूँकि एक ही जगह पे हम लोग जो है पढ़ेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। जितने भी युद्ध हुए हैं उसको एक ही जगह पे पढ़ेंगे। स्लाइड ऐड कर लेते हैं। चलिए सारे युद्ध को हम लोग एक जगह पे पढ़ेंगे तो मेरे ख्याल से ज़्यादा बेहतर होगा। तो फिलहाल पढ़ लेते हैं एक जो बहुत इम्पॉर्टेंट है पूरे अकबर के शासनकाल के दौरान का जो बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है उसको हमें जानना ज़रूरी है, आप भी इसको जानिए। लिखिएगा petticoat administration, petticoat पेटीकोट एडमिनिस्ट्रेशन, सब लोग जानते होंगे पेटीकोट तो लड़कियां पहनती हैं, उसी पेटीकोट हिंदी में इसको कहते हैं पर्दा प्रशासन या पेटीकोट सरकार, या पेटीकोट सरकार। इसमें लिखिएगा Akbar के साथ तो Akbar के साथ बिल्कुल वैसे ही घटना घटी जैसे आसमान से गिरा तो खजूर पे जा अटका। ठीक है, अब देखो उसके पास कुछ था नहीं। हुमायूं आपको पता है किस तरीके से रूल किया है भारत को, लेकिन फिर भी वह जो है उसके पास एक कहीं ना कहीं एक अंपायर मिला Akbar को, छोटा ही हो लेकिन मिला ज़रूर। और बैरम खां के रूप में उसे एक इम्पॉर्टेंट और स्ट्रॉन्ग आदमी भी मिला जो उसके प्रशासनिक व्यवस्था को सुचारू तरीके से, व्यवस्थित तरीके से चला सकता था। तो लिखिएगा, फिर आगे चलकर किसी तरीके से Akbar ने बैरम खां से छुटकारा पाया। अब देखो जब Akbar पैदा ले रहा है तो बैरम खां को प्रोटेक्टर Akbar ने खुद नहीं नियुक्त किया है, किसने नियुक्त किया है? इसके पिताजी ने। तो हो सकता है इसको पसंद नहीं हो, लेकिन जब तक बच्चा था तो चलो ठीक है, पिताजी का बात कहना मान रहा था। तो बैरम खां से जब इसको नियुक्ति मिल गया तो फिर उसके हरम में जो स्त्रियां थी, हरम आपको पता है, हरम एक जगह है, एक प्लेस को बोलते हैं, जहाँ पर मुग़ल काल की जितनी भी कन्याएं हैं, स्त्रियां हैं, रानियां हैं, वह रहती थीं। और हरम का जो देखभाली करने वाला व्यक्ति होता था वह कोई पुरुष नहीं होता था और न ही स्त्री, बल्कि एक हिजड़ा व्यक्ति को रखा जाता था। तो हरम की महिलाएं फिर जो है प्रशासन में अपनी भागीदारी, प्रत्यक्ष भागीदारी दिखाने लगी। लिखिएगा, हरम की महिलाओं में से जो सबसे मुख्य महिला है जिसका प्रभाव रहा पेटीकोट एडमिनिस्ट्रेशन पे, उनका नाम है माहम अनगा। तो लिखिएगा कि माहम अनगा का प्रभाव 1560 से लेकर 1564 तक बना रहा। यद्यपि हरम का उस पर प्रभाव रहा, लेकिन वह मालवा और गोंडवाना जीतने में सक्षम रहा। अब देखो इसका प्रभाव तो है, हरम का प्रभाव Akbar के एडमिनिस्ट्रेशन पे रहा, लेकिन फिर भी Akbar जो है मालवा को और जो गोंडवाना लैंड है, गोंडवाना का जो क्षेत्र है, उसको खुद से ही जीतने का काम किया है, खुद से ही उसको जीत करके उसको व्यवस्थित किया, अपने साम्राज्य में विस्तार में किया। ठीक है, इसमें कुछ पॉइंट लिखते चलिएगा। बैरम खां के डेथ के बाद Akbar अतका खैल के प्रभाव में 1560 से 64 एडी तक रहा। अतका खैल Akbar की देखभाल करने वाली औरतों एवं उनके संबंधियों के समूह को कहा जाता था। अतका खैल।
आपसे पूछा जाए सर जी सौरभ चौबे कैसा रहेगा? अरे अच्छा रहेगा भाई, आप पढ़कर देखते क्यों नहीं आप लोग, आप पढ़िए तो सही। सौरभ चौबे, हरिश्चंद्र वर्मा, सभी किताबें अच्छी रहती हैं, लेकिन आप एक किताब को पढ़िए तो सही बेहतर तरीके से, तब आपको समझ में आएगा कि हाँ ठीक है। आपको खुद महसूस हो जाएगा कि अच्छा बुक है। मैं एज ए टीचर यदि मैं कहूँ कि सौरभ चौबे अच्छा है, इसके पांडे ठीक बुक नहीं है, ऐसा मैं कतई नहीं कह सकता, कभी नहीं कह सकता। कल होकर हमारी भी बुक आएगी मार्केट में, अब आपका अपना ओपिनियन हो सकता है, अपना रिव्यू हो सकता है। मेरे लिए जो किताब अच्छी थी और जो लग, मुझे लगता है वो मैंने काफ़ी बार सजेस्ट किया है। तो आप लोग पढ़िए, हरिश्चंद्र वर्मा को हिंदी में पढ़ना चाहते हैं तो उसको पढ़िए, लेकिन मार्केट में नई नई किताबें डेली आती हैं, तो डेली कुछ लोग कहेंगे कि सौरभ चौबे पढ़ लें सर, कुछ लोग कहेंगे कोई और किताब पढ़ लें सर, कुछ लोग कहेंगे ये वाला कैसा रहेगा। तो जितना देर आप समय खर्च करोगे उतना देर में उसका रिव्यू पढ़ लो, और किताब हो सके तो उसको खरीद करके पढ़ लो, एक बार देख लो कि हाँ किताब मेरे काम का है कि नहीं। नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा, इस समूह में अकबर की माता हमीदा बानो बेगम, माहम अनगा, अतका खैल एक समूह है, महिलाओं का समूह है, जो अकबर के शासनकाल में जब अकबर छोटा है तो देखने का काम करती हैं। उसमें लिख लीजिएगा हमीदा बानो बेगम है, हमीदा बानो बेगम अकबर की मम्मी है। उसके अलावा माहम अनगा है, इसकी फोस्टर मदर है, धाय माँ, देखभाल करने वाली जो माँ होती है अकबर की, फोस्टर मदर, अंग्रेजी में कहते हैं फोस्टर मदर, हिंदी में कहते हैं धाय माँ, माहम अनगा। गुड इवनिंग दुर्गेश, इस सेशन को आप लोग शेयर कर दो। माहम अनगा, उसके अलावा लिखिएगा अधम खां, यह माहम अनगा का बेटा है। उसके बाद लिखिएगा गिर गीगी अनगा, गीगी अंगा, और उसके बाद लिखिएगा उसका हस्बैंड, गीगी अंगा का हस्बैंड कौन है? शमसुद्दीन खान। ये सारे लोग जो हैं वो अतका खैल वाले ग्रुप में हैं। हिस्टोरियोग्राफी हिंदी में कौन सही रहेगा सर, बस यही बता दीजिए। अरे मैं मेडिएवल के लिए भी आपको बताया, ऐसा नहीं आप समझो कि मैं गुस्से में बोल रहा हूँ, मैं उसके लिए भी आपको बताया कि आप हिंदी में पढ़ते हो तो हरिश्चंद्र वर्मा सतीश चंद्रा को पढ़ो, काफ़ी है, ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं होगी। बाकी आप हमारे वीडियो से पढ़ सकते हैं, आपका मन हो तब।
और हिस्टोरियोग्राफी के लिए मैंने बताया है ई श्रीधरन को पढ़ सकते हो, लेकिन उसकी भाषा थोड़ी टफ है। इग्नू का M H I zero three पढ़ सकते हो, एक बार में समझ में नहीं आएगा तो दो तीन बार पढ़ना पड़ेगा, हिंदी में ही है। लेकिन उसके साथ आप मेरा हिस्टोरियोग्राफी का सीरीज़ देख लेना तो एक बार में ही समझ में आएगा। ठीक है? हाँ, हिस्टोरियोग्राफी का मेरा सीरीज़ है, उसको आप ज़रूर देखना, आगे देखने की ज़रूरत नहीं होगी। 1560 एडी में शिवालिक की तलहटी में ब्यास नदी के किनारे भीलवाड़ा नामक जगह पे बैरम खां और पीर मोहम्मद के नेतृत्व वाली मुगल आर्मीज के बीच लड़ाई हो गई, जिसमें बैरम खां हार गया। अब बैरम खां और पीर मोहम्मद दोनों चूंकि इसके गुरु रहे हैं, हिस्टोरियोग्राफी के लिए श्रीधरन की बुक बेस्ट है, ले लो। हाँ, तो मैंने इतने अच्छे से बताया था कि श्रीधरन पढ़ लो या फिर IGNOU M H I zero three, बहुत है यार, उतना उससे ज़्यादा नहीं पढ़ना है। आप जे आर एफ हो जाएगा तो पी एच डी करने जाओगे तो हिस्टोरियोग्राफी का पेपर ही पढ़ाया जाता है, वहाँ पे भी कुछ ज़्यादा पढ़ाया नहीं जाता। आप अच्छे यूनिवर्सिटी में जाओगे तो हो सकता है थोड़ा ज़्यादा पढ़ाया जाए। अब देखो 1560 में जो है Akbar के दो गुरु तो आपको पता ही है, एक तो बैरम खां रहे हैं और एक तो रहे हैं पीर मोहम्मद, लेकिन इन दोनों के बीच में ही आपस में लड़ाई हो जाती है। अब हो सकता है Akbar की साजिश रही हो। 1560 में कहाँ लड़ाई होता है? तलहट्टी में। कहाँ, कौन सी तलहट्टी? तो शिवालिक रेंज की तलहट्टी में। और यहाँ पर बैरम खां जो है हार जाता है। फिर Akbar कह देता है बैरम खां को कि आप निकल जाइए हज करने के लिए, अब आपका बुढ़ापा आ गया है और मुसलमानों में हज करना जो है बड़ा पवित्र चीज़ माना जाता है कि ज़िंदगी में एक बार कर लेना चाहिए। तो बैरम खां को Akbar जो है हज पे भेज देता है, हज पे भेजकर सेटिंग करा देता है, है ना। तो तीर्थ यात्रा जाने वाला ही रहता है, निकल जाता है। तभी जैसे ही वो गुजरात पहुंचता है, गुजरात के एक जगह है पाटन, पाटन में मुबारक खां के द्वारा, मुबारक खान जो है वह बैरम खां की हत्या कर देता है। तो हज जो है मक्का में होने की बजाय वह यहीं हो जाता है, है ना, बेचारे मारे जाते हैं। कौन? बैरम खां। अब आदमी तंग आ गया है यार, अब Akbar बड़ा हो गया तो उसको रूल करने देना चाहिए। अब आप जब ठीक है वो बच्चा था तो आप रूल कर रहे थे, लेकिन बड़ा हो गया तो उसको रूल करने दीजिए। अब इसमें क्या है, आप ही खुद ही रूल किए जा रहे हो, तो इंसान तो गुस्सा करेगा ही। तो गुस्सा किया तो वही हो गया, मौत उसका जो है परिणाम निकल करके आया। आगे लिखिएगा, बैरम खां की विडो जो थी, यानी उसकी विधवा जो थी जिससे वो शादी कर रखा था, वो विधवा हो गई ना, सलीमा बेगम, और उसके चार साल के बेटा था अब्दुल रहीम। इन दोनों को, सलीमा बेगम को और अब्दुल रहीम को इन दोनों को अकबर कहा कि चलो डैडी को तो अब्बा को तो भेजवा दिए हम हज पर, ला इलाहा व इन्ना इल्लाह रजुआ हो गया उनका, अब जो है तुम्हारा प्रोटेक्शन हम करेंगे, तुम्हारे पिताजी हमको प्रोटेक्शन किए थे, अब तुम दोनों का प्रोटेक्शन हम करेंगे। तो इन दोनों का प्रोटेक्शन फिर अकबर खुद करता है। आप पढ़ोगे अब्दुल रहीम खान खाना के बारे में, वह यही अब्दुल रहीम है, बैरम खां का बेटा अब्दुल रहीम खाने खाना, आगे चल करके उसको उपाधि दी जाती है। अगला पॉइंट लिखेगा, सलीमा बेगम से अकबर ने विवाह कर लिया। वाह, गुरुजी के पत्नी से विवाह हो गया। बचपन में प्रोटेक्शन दिया बैरम खां ने, अब फिर उसको मरवाया, अब फिर उसकी पत्नी से विवाह कर लिया। गजब कहानी चल रहा है। सलीमा बेगम से अकबर ने विवाह कर लिया, निकाह कर लिया। एंड अब्दुल रहीम खाने खाना को अपने पुत्र की तरह पालन पोषण किया और आगे चलकर उन्हें खाने खाना की उपाधि दी गई। मुझे तो लगता है सलीमा बेगम से मोहब्बत की वजह से तो ही नहीं मरवा दिया बैरम खां को, क्योंकि मोहब्बत और जंग में सब कुछ जायज होता है, तो शायद यही सोचकर इसी फिलॉसफी के आधार पे जो है बैरम खां को टपकवा दिया होगा। लेकिन यार सोचो कितना मतलब, आ, अलग थॉट प्रोसेस वाला आदमी है, कितना इसके पास हिम्मत है कि गुरु जी के पत्नी को अपनी पत्नी बना लेना कम बड़ी बात है, सोच भी नहीं सकते बाकी लोग, पर अकबर ने ऐसा कर दिखाया है ना। चलिए यहाँ तक जो था बेसिक इंफॉर्मेशन था। अब हम लोग पढ़ेंगे एक्सपेंशन के बारे में। सर हमें भी डाउट हो रहा है। हाँ, ऐसा चेला मत बनना तुम लोग, आप लोग ऐसा चेला मत बनना, है ना। Expansion of, expansion of Akbar's empire या Mughal empire in the reign of Akbar, आप जैसे लिख सकते हो। एक्सपेंशन ऑफ अकबर नहीं, expansion of Mughal empire in the reign of, in the reign of, reign R E I G N, reign माने शासनकाल, ऑफ अकबर। पहला नंबर लिखिएगा मालवा, पहला नंबर लिखिएगा मालवा। लिखिएगा 1560 ईस्वी में बाज बहादुर मालवा का शासक था। 1560 में आक्रमण होता है यहाँ पर, 1561 में कब हो रहा है? 1561 में। तो लिखिएगा 1560 में मालवा का शासक जो है वह बाज बहादुर है।
और Baz Bahadur was famous for music. Sir Jija Anga के बारे में थोड़ा समझाइए। सर आपका हिस्टोरियोग्राफी पढ़ अच्छे नंबर आए मेरे। हाँ गुड गुड गुड, तुम्हारे अच्छे नंबर आ गए पढ़कर ना, मेरे अच्छे नंबर नहीं आए थे पढ़कर, क्योंकि मैं किताब से पढ़ा था और आप हमसे। खैर छोड़ो, वो तो दर्द ही अलग है। आ लिखिएगा इसमें बाज बहादुर जो है मालवा का शासक था। जब मालवा पे आक्रमण किया गया तो कॉन्टेम्प्ररी शासक जो है बाज बहादुर है। बाज बहादुर फेमस था म्यूजिक के लिए, ठीक है। Baz Bahadur was very famous for music, वह बहुत म्यूजिक लवर था। जैसे आप लोग कोई और लवर हो उसी तरीके से जो है वह म्यूजिक लवर था। साउथ की एक मूवी है वर्ल्ड फेमस लवर करके, आप देखना कभी। इसमें लिखिएगा अकबर ने माहम अनगा के पुत्र अधम खां को और पीर मोहम्मद को मालवा विजय प्राप्त करने के लिए भेजा और उन्होंने मालवा की राजधानी सारंगपुर से दस कोस दूर, दस कोस दूर डेरा डाल दिया। बाज बहादुर ने 1561 में अधम खां का मुकाबला किया परंतु परास्त हो गया, ठीक है, परंतु परास्त हो गया। नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा, बाज बहादुर ने एक नपुंसक गुलाम, बाज बहादुर के एक नपुंसक गुलाम ने, सर 15 अगस्त को मेरा बर्थडे है, तो ये इससे अच्छी बात क्या है, झंडा फहरा देंगे खुशी में अपने घर में कि एक स्टूडेंट का बर्थडे है। बताओ, चलिए बताओ क्या करना है बर्थडे पे, क्या मतलब उस दिन 15 अगस्त पे लेक्चर रखा जाए। बाज बहा-, हाँ लिखिएगा, बाज बहादुर के एक नपुंसक गुलाम ने रूपवती को मारने के इरादे से घायल कर दिया और जब रानी रूपमती को अधम खां के सम्मुख लाया गया तो उसने जहर खा लिया। नेक्स्ट पॉइंट, अधम खां ने मालवा से काफ़ी संपत्ति लूटी और उसका थोड़ा सा भाग मुगल बादशाह के लिए भेज दिया। यहीं से गलती हो रहा है। अकबर भेजा है भाई अपना धाय माँ को, बेटा को कि जाओ तुम मालवा को जीत करके आओ। वहाँ गया, ठीक है, पूरा लूटा माल, लेकिन आ, मतलब थोड़ा सा माल जो है भेज दिया मुगल अंपायर को और बाकी सब माल अपने पास रख लिया। तो अकबर नाराज हुआ कि नहीं? नाराज तो होना ही है। तो लिखिएगा अकबर इस क्रिया से काफ़ी नाराज हुआ, परंतु माहम अनगा ने उसे कुछ समय के लिए शांत कर दिया कि भाई शांत रहो, मेरा बेटा है, तुम्हारा चचेरा भाई है ना जी, रख लिया तो रख लिया। लेकिन मोहम्मद खान अनगा की सलाह पर उसको वापस बुला लिया गया। अब मोहम्मद अनगा फिर उसको जो है मोहम्मद खान अनगा के सलाह पर उसको वापस बुलाया गया और पीर मोहम्मद को मालवा भेजा गया। सर माहम अनगा प्रथम, हाँ हाँ प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी, मुगल पीरियड की बात हो रही है ना, भारत की बात नहीं कर रहे हो ना आप।
ठीक है, चलिए आगे लिखिएगा। अब महामनगा जो है अदम खां को बुला लिया गया और पीर मोहम्मद को जो मालवा भेजा गया। जी सर जी, ठीक है। वो पीर मोहम्मद भी सम्राट के प्रति वफादार नहीं रहा, तो अकबर ने अब्दुल्ला खां उज़्बेक को भेजा कि जाओ भाई मालवा में आखिर क्या प्रॉब्लम है। अपने गुरुजी को भेज रहा, चेला बड़ा हो गया ना, तो गुरुजी भी जो है वफादारी नहीं निभा पाया स्टेट के प्रति, तो उसने फिर से दूसरे आदमी को भेजा। उस आदमी का नाम है अब्दुल्ला खां उज़्बेक। टेस्ट चल रहा है यहीं से बाबू। पहले अदम खां, पीर मोहम्मद, अदम खां ने सोर्स रख लिया तो कहा पीर मोहम्मद पे भरोसा करते हैं उसको भेजो। उसने भी देखा वफादारी नहीं निभाया तो तीसरा आदमी को भेज रहा है अब्दुल्ला खां उज़्बेक को। अब्दुल्ला खां उज़्बेक को लिखिएगा, अब्दुल्ला खां उज़्बेक गया तो मालवा की समस्या से निपटने के लिए उसको कौन भेजा था? अकबर। परंतु उसकी भी गतिविधियां जो हैं वह ठीक ठाक नहीं रहा, तो अकबर उस पर भी ज़्यादा भरोसा नहीं कर पाया कि भाई जिसको भेज रहे हैं वो इसने सब धान बाईस पसेरी निकल गया, सारा धान बाईस पसेरी है ना कहावत। तो लिखिएगा, तब फिर पंद्रह में भाई अब इसका जो है मूड गर्म हो गया, बोला अब जितना आदमी को भेज रहे हैं सब जो है गद्दारी निकल कर रहा है। तो पंद्रह में वो खुद कहा कि अब जो है हम खुद जाएंगे। तो लिखिए पंद्रह में अकबर स्वयं उसे सबक सिखाने के लिए मालवा गया। अब्दुल्ला खां की मृत्यु पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में हो गई और यहीं मांडू अकबर ने खानदेश के शासक मीर मुबारक शाह की पुत्री से विवाह किया और बहादुर खां को मांडू का सूबेदार नियुक्त कर दिया और मारवाड़ और ग्वालियर के रास्ते आगरा वापस आ गया। यार एक विवाह तो सलीमा खान से किया ही, दूसरा विवाह यहाँ पर कर लिया। ठीक है, खान देश का जो शासक है मुबारक शाह की पुत्री, उससे विवाह कर लिया, नाम आगे पता चलेगा, है ना। लिख लीजिएगा, जब मालवा पर आक्रमण करके वह वापस लौट रहा था आगरा की तरफ, उसी बीच खान जमा, खान जमन मिला, वो भी बदतमीजी किया था। ऋषभ बल्लीवाल पेटीकोट सरकार के पतन के कारणों में भी यह सब लिख सकते हैं क्या? हाँ हाँ बिल्कुल लिख सकते हैं। इस बीच खान जमन को उसकी उदंडता के कारण अकबर ने दंडित किया और उसकी जागीर छीन ली। अब देखो, पेटीकोट एडमिनिस्ट्रेशन को ही फॉलो कर रहा था, पेटीकोट एडमिनिस्ट्रेशन को फॉलो कर रहा था तब ना भरोसा करके अदम खां को भेजा या फिर पीर मोहम्मद को भेजा। Adham Khan basically, Adham means, Adham means what? Adham means Maham Anga. Maham Anga का बेटा को भेजने का मतलब है कि माहम अनगा अभी पावर में है और उसको इंपॉर्टेंस भी दे रहा है अकबर, लेकिन अब जब भरोसेमंद नहीं रहा, भरोसा नहीं रहेगा तब फिर मारेगा ना जी। इतना बार कौन भरोसा करता है? दो तीन आदमी पर भरोसा किया, तीनों धोखा दे दिया, तो अंत में आदमी तो गुस्सा करेगा ही।
चलिए आगे लिखिएगा, इसमें कुछ और पॉइंट बचा है तो उसको मैं एक बार देख लूं। लिख लीजिएगा, बाज बहादुर अकबर की अधीनता स्वीकार कर लिया और उसे माफ कर अकबर ने 2000 का मनसबदार बना दिया। मनसबदार यहां से टर्म आ गया, देखो पहली बार अकबर ने किसी को मनसबदार बनाया है, बाज बहादुर को। कितना का मनसबदार? 2000 का। यह सवाल भी अपने आप में ऐतिहासिक है, पूछा जा सकता है कि अकबर ने पहली बार किसको बनाया, तो बाज बहादुर को। यह टर्म आ रहा है पहली बार। अब एक लेक्चर जो होगा हम लोगों का वह बहुत विस्तार में होगा मनसबदारी सिस्टम पे, कम से कम 30 से 40 मिनट बात करेंगे हम लोग कि मनसबदारी सिस्टम है क्या भाई, ठीक है। चलिए आगे लिखिएगा, दूसरा expedition Chunar, expedition of Chunar अंग्रेजी में, हिंदी में चुनार अभियान लिखिएगा 1561, 1561 अकबर ने आसफ खां को चुनार पर अधिकार करने के लिए भेजा। अकबर ने चुनार पर अधिकार करने के लिए आसफ खां को भेजा और आसफ खां ने दुर्ग पर आक्रमण कर उसे जीत भी लिया। तीसरा नंबर लिखिएगा एक्सपेडिशन ऑफ आमेर, आमेर जयपुर में एक्सपेडिशन ऑफ आमेर पंद्रह सौ बासठ, आमेर के ब्रैकेट में जयपुर कर लीजिए। हाँ, संगीत में हारा था। पंद्रह सौ बासठ में लिखिएगा, जब आमेर पर आक्रमण किया गया तो उस समय वहां का राजा भारमल था। कौन था? भारमल, राजा भारमल था। इसमें कुछ और विस्तार दिया है तो देख लें एक बार। ठीक है, राजा भारमल था। राजा भारमल who was Kachwaha Rajput. राजा भारमल जो है कछवाहा राजपूत था। कई राजपूत हुए हैं, उसमें से कछवाहा जो है राजपूत था। ये रूलर कौन है? किंग भारमल। आगे लिखिएगा, स्वेच्छा से उसने अकबर की अधीनता स्वीकार कर ली। स्वेच्छा से बिना लड़ाई झगड़ा किए हुए 6 फरवरी पंद्रह सौ बासठ को राजा भारमल की बेटी हरखाबाई के साथ विवाह कर लिया। अभी देखते चलो कितना ब्याह होता है। तीसरा नंबर पे है ये विवाह, हरखाबाई।
ठीक है। <laughs> विवाह करने के पीछे एक जो तर्क यह भी रहता है, एक जो पॉइंट यह रहता है राजा का, डिप्लोमेसी है कि विवाह कर लिए तो सब कुछ होगा, ससुराल वाला आक्रमण नहीं करेगा। तो वहाँ तक अंपायर हो गया ना डेवलप, वहाँ तक अंपायर का एक्सपेंशन हो गया। जैसे चंद्रगुप्त मौर्य ने भी किया था, आ, क्या नाम था, सेंड्रोकोटस की बेटी जो था, सेंट हेलेना शायद, है ना, तो उसको दहेज में मिला काबुल, कंधार, मकरान, हेरात। तो यह उसके साम्राज्य में ऑटोमेटिकली आ गया। जैसे ही शादी किया तो भाई वहाँ के लिए तो जीजा हो गया ना, तो जीजा पे ससुराल से आक्रमण हो ऐसा मतलब न के बराबर ही देखने को मिलता है। तो शादी करना जो है या निकाह करना एक पॉलिटिकल स्ट्रेटजी है। उसके अलावा आप ये भी कह सकते हो कि आदमी का अपना पर्सनल चॉइस भी हो सकता है, लेकिन यह एक पॉइंट जो है हम लोग याद रखेंगे कि यह पॉलिटिकल स्ट्रेटजी या डिप्लोमेसी है। और अपना पॉइंट तो है ही है, जिसका मन है दस को विवाह करने का, तब बिना मन का विवाह थोड़े ना होता है। ये क्यों पेज आता है बार बार? चलिए इसमें लिखिएगा अगला, इसी में भारमल को मुगल सेना में पाँच हजार का मनसब बनाया गया। भारमल को, राजा भारमल को अकबर के द्वारा मुगल सेना में या मुगल प्रशासन में पाँच हजार का मनसबदार बनाया गया। पाँच हजार का मनसब का क्या मतलब होता है, छः हजार का क्या मतलब होता है, सब मनसबदारी प्रथा में हम लोग समझेंगे, कंफ्यूजन की जरूरत नहीं है। आगे लिखिएगा, उसके पुत्र भगवान दास तथा पौत्र मानसिंह मुगल प्रशासन में उच्च पदों पर नियुक्त किया गया और मानसिंह को सात हजार जात और सात हजार सवार का मनसब प्रदान किया गया अकबर के द्वारा। आगे लिखिएगा, अकबर कालीन मनसबदारों में राजा मानसिंह के अलावा मिर्जा अजीज कोका को, मिर्जा अजीज कोका को सात हजार जात तथा सात हजार सवार का मनसब दिया गया था। मात्र दो व्यक्ति है जिसको इस, इतना प्यार किया है इसने, Akbar ने। सात हजार जात और सात हजार सवार का मनसब देना बहुत बड़ी बात थी। तो अपने पूरे शासनकाल में उसने दो लोगों को दिया, एक तो मान सिंह को। मान सिंह को क्यों दिया आपको पता है? मान सिंह कौन है? राजा भारमल का जो पुत्र है भगवान दास, तो राजा भारमल का ही पोता है मान सिंह। अब यहाँ पे ये भी देखना होगा आपको कि राजा भारमल की बेटी हरखाबाई के साथ वह विवाह करता है, ठीक। तो आपको समझ में आ रहा है, उसके दादाजी के बहन से विवाह किया, बेटी से विवाह किया था, यानी कि इसके कौन हुए, दादाजी की बेटी कौन हुई, उसी से विवाह किया ना। तो इतना मनसब दिया, इतना तो करना भी चाहिए यार, ससुराल हो गया तो आप, आपके पास है व्यवस्था तो दे देना चाहिए, क्या दिक्कत है उसमें। चलिए आगे लिखिएगा अगला, मेड़ता अभियान। Akbar में जो है अभियान का कमी नहीं है, इसमें अभियान ही अभियान चलेगा। चालीस साल तक, उनचालीस साल गद्दी पे रहा तो लड़ाई झगड़ा तो नहीं किया है, बहुत लड़ाई किया है। लिखिएगा मेड़ता विजय। मेड़ता पर राय मालदेव के सेनापति जयमल का आधिपत्य था। मेड़ता पर, मेड़ता पर राय मालदेव, राय मालदेव के सेनापति जयमल का, जयमल राठौर, जयमल राठौर का आधिपत्य था। मार्च पंद्रह सौ बासठ में मेड़ता पर मुगलों का अधिकार स्थापित हो गया। मार्च पंद्रह सौ बासठ में मेड़ता पर मुगलों का अधिकार स्थापित हो गया और जयमल ने भागकर मेवाड़ के राणा उदय सिंह के यहाँ शरण लिया। ठीक है, चलिए लिखिएगा, Akbar ने आगरा से मेड़ता की एक सौ बीस कोस की दूरी एक दिन और एक रात में पूरी की। आगरा से जो मेड़ता है वह एक सौ बीस कोस है। कोस समझ में आता होगा आप लोग को। इसका डिस्टेंस जो है एक दिन और एक रात, यानी चौबीस घंटा में जो है भाई वहां तक पहुंच गया। सर बुआ हो सकती है, बुआ हो सकती है क्या? बुआ ही होती है। चलो आगे लिखिएगा, शाही सेना को सामने देख जयमल ने समर्पण कर दिया, लेकिन देवदास ने शर्म के मारे सारे खजाने में आग लगा दी और कुछ राजपूतों के साथ आक्रमण किया, लेकिन उसमें से 200 राजपूत मारे गए और अंततः मुगलों का मेड़ता पर नियंत्रण स्थापित हो गया। मेड़ता तक समझ में आया? मेड़ता के बाद आगे बढ़ते हैं। गढ़ कटंगा लिखिएगा। अगला गढ़ कटंगा लिखिएगा, यह मध्य प्रदेश में स्थित है, यह मध्य प्रदेश में स्थित है। लिखिएगा, Garh and Katanga are two villages on the same place in Madhya Pradesh. The ruler of Garh Katanga on that phase was Aman Das Gond. क्या नाम है? अमन दास गोंड। अमन दास गोंड जो है नाम है, ठीक है। चलो इसी में अगला पॉइंट लिखेंगे हम लोग। लिखिएगा, गोंड कास्ट की मेजोरिटी के कारण इसे गोंडवाना लैंड के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट, अमन दास गोंड की उपाधि संग्राम शाह के द्वारा दी गई थी। अमन दास गोंड की उपाधि संग्राम शाह, यानी उसको संग्राम शाह भी कहते थे। कैपिटल चुनारगढ़ लिखिएगा और नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा, संग्राम सिंह की मृत्यु के बाद अल्प आयु पुत्र वीर नारायण की संरक्षिका रानी दुर्गावती थी। संग्राम सिंह कौन? Aman Das Gond was entitled by Sangram Shah. And Sangram Shah जब मरता है तो उसके मृत्यु के पश्चात उसका जो बेटा है बहुत कम उम्र का है, वीर नारायण, लेकिन इसकी जो संरक्षिका रहती है वह इंपॉर्टेंट है। जैसे प्रोटेक्टर होता है, बैरम खां था उस समय उसका, अकबर का, तो उसी तरीके से वीर नारायण जो है इसकी जो प्रोटेक्टर है वह एक लेडी है जिनका नाम है रानी दुर्गावती। रानी दुर्गावती लिखिएगा, सैन्य अभियान 1564 वर्ष में किया गया था। मुगल सैन्य नेतृत्व यहाँ पर आसफ खान ने किया है।
रानी दुर्गावती की पराजय हुई और पराजय के पश्चात रानी दुर्गावती ने अपने शरीर में छुरा घोंप कर आत्महत्या कर ली। छुरा घोंप कर आत्महत्या कर ली। और नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा, गढ़कटंगा पर फाइनली मुगलों का अधिकार स्थापित हो गया। नेक्स्ट पॉइंट, बट Akbar जो है गोंडवाना पर प्रत्यक्ष अधिकार स्थापित करना नहीं चाहता था, इसीलिए कुछ किले को, सम फोर्ट्स को, दुर्ग को कब्जे में रखकर संग्राम शाह के भाई चंद्र शाह को गढ़ कटंगा की गद्दी सौंप दी। अब यार जब आप बताओ, जब आप डायरेक्ट रूल नहीं करना चाह रहे थे तो फिर क्यों आक्रमण किए, क्यों इतना सारा रिसोर्स बर्बाद किए? और ये भी मारी गई, रानी दुर्गावती को भी आपने हराया और वो सेल्फ रेस्पेक्ट में छुरा घोंप कर आत्महत्या भी कर ली। क्या ज़रूरत था जब आप डायरेक्ट रूल करना ही नहीं चाह रहे थे तो छोड़ देते। लेकिन आदमी मानता नहीं है ना, एक बार माहौल बनाना जरूरी रहता है ताकि डर बना रहे। आगे लिखिएगा, expedition of Mewar, expedition of Mewar. इतना सारा एक्सपेडिशन है कि आदमी Akbar में कंफ्यूज हो जाता है याद करते करते। एक्सपेडिशन ऑफ मेवाड़, इसमें लिखिएगा मेवाड़ का एक्सपेडिशन 1567 में हुआ। मेवाड़ का एक्सपेडिशन पंद्रह सौ सड़सठ, फिफ्टीन हंड्रेड एंड सिक्सटी सेवन में, फिफ्टीन हंड्रेड एंड सिक्सटी सेवन में। कॉल काट दो तब भी लोग अंधाधुंध कॉल करने लगते हैं। सर एक्सपेडिशन क्रोनोलॉजी वाइज भी पूछ सकते हैं क्या? हाँ, ये लोग कंफ्यूज करने के लिए कभी-कभी पूछ देता है ना, इसलिए मैंने अभी तक जो लिखवाया होगा क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में ही होगा, क्योंकि अलग-अलग सभी लिखवा सकते थे, लेकिन अभी तक शायद उसी को फॉलो करते आ रहे हैं। और एक तो इस तरीके से याद करना, दूसरे तरीके से याद कर लेना कि उत्तर भारत में जितने आक्रमण हुए उसको एक साथ याद कर लिए, दक्कन भारत का एक साथ कर लिए, नॉर्थ ईस्ट का और नॉर्थ का एक, एक तरफ कर दिए, ऐसे आपको याद हो जाएगा।
चलिए प्रकाश, क्लास तो आठ बजे से ही था और आप तो ये अब तो नौ बज गया यार, एक घंटा क्लास स्टार्ट किए हो गए। अब तो डेली क्लास ले रहा हूँ तब भी प्रॉब्लम, तब तो कम से कम समय से तो आ जाना चाहिए। पंद्रह सौ सड़सठ मेवाड़ में लिख लीजिएगा, यहाँ का जो कॉन्टेम्प्ररी रूलर है यह बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, इसको तो हमेशा याद रखना है। राणा उदय सिंह, राणा उदय सिंह यह सिसोदिया डायनेस्टी से जुड़ा हुआ है। किससे? सिसोदिया डायनेस्टी से। लिखिएगा, मेवाड़ का कैपिटल चित्तौड़ था। नेक्स्ट पॉइंट, अकबर ने दो कारणों से मेवाड़ पे आक्रमण करने की योजना बनाई थी। पहला जो कारण रहा है वह कहता है कि मेवाड़ दिल्ली और गुजरात के रास्ते में पड़ता था तथा गुजरात विजय के लिए मेवाड़ को आवश्यक मानते थे। अब देखो आगरा में है, आगरा से दिल्ली इसको जाना है, अब नहीं सॉरी गुजरात जाना है, ठीक है, तो दिल्ली और गुजरात के रास्ते में पड़ता था मेवाड़। तो दिल्ली और गुजरात के रास्ते में तो गुजरात जाना है तो मेवाड़ को जीतना जरूरी हो जाता था। मान लो कि मेवाड़ पे कोई और शासन कर रहा है और यहाँ से अकबर निकला, आप बीच में टांग अड़ा दें, तो इस टांग को ख़त्म करना ज़रूरी था, ऐसा अकबर मानते थे। इसलिए अकबर ने जो है मेवाड़ पे आक्रमण का योजना बनाया। पहला पॉइंट यह है जो थोड़ा वैलिड भी लगता है। दूसरा पॉइंट, राणा उदय सिंह ने अकबर के शत्रु बाज बहादुर और अन्य विद्रोहियों को सहायता दिया था। आपको पता है बाज बहादुर पर जब यह पहली बार आक्रमण किया था, वही बाज बहादुर जो म्यूजिक लवर है, है ना, तो जब उस पर आक्रमण किया था तो भागकर कहाँ गया था, राणा उदय सिंह ने उसको जो है शरण दिया था। इसीलिए एक तो खुन्नस यह था कि भाई जितने लोगों को हमने मार कर फिर पिलाया है उस सबको ये शरण देते जाता है, तो विद्रोही लोग को शरण दीजिएगा तो आप भी उसके विद्रोही शत्रु बन जाएंगे ना, आप खामखा आपसे भी दुश्मनी हो जाएगी, तो वही हो गया। तो ये दो कारण बताया जाता है आक्रमण का। नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा, राणा उदय सिंह एंड मुगल सैनिकों के बीच कई महीनों तक आमना सामना और लड़ाई होता रहा और राणा उदय सिंह ने अपने सरदारों के सलाह पर दुर्ग की रक्षा का दायित्व जयमल और फतेह को सौंप दिया, जयमल और फतेह को, और खुद जो है अरावली की पहाड़ियों की तरफ जो है सुरक्षित जगह पे निकल गया। देखा कि भाई अब मुगल जो है ज़्यादा हावी हो सकते हैं, तो जान तो बचाना है ना, यही तो डिप्लोमेसी है, जान है तो जहान है, जान रहेगा तो फिर लड़ लेंगे। आपको पता है रजिया सुल्ताना जब घिर घिर गई थी तो विवाह कर ली थी ना उससे, मलिक याकूत से, क्या नाम था उसका, सॉरी अल्तुनिया से, जबकि अल्तुनिया से उसका लड़ाई था। अब रास्ता में कोई और मिला तो उससे वो उससे घिर गई तो विवाह कर लिए। तो डिप्लोमेसी है, यह जरूरी भी होता है, कभी-कभी ऐसे विवाह करना पड़ता है।
लिखिएगा तो जयमल और फतेह को राणा उदय सिंह ने कहा कि भाई आप लोग किला को सुरक्षित रखिए, मैं अरावली की तरफ निकल जाता हूँ, मुझे जिंदा रहना जरूरी है। अगला पॉइंट लिखिएगा, एक दिन किले की टूटी हुई दीवार को जयमल मरम्मत करवा रहा था, उसी समय मुगल सैनिक की प्रहार से वह घायल होकर गिर गया और उसकी मृत्यु हो गई। नेक्स्ट पॉइंट, राणा का दूसरा वफादार फतेह अपने सैनिकों के साथ दूसरे दिन मुगल सेना पर आक्रमण कर दिया। आक्रमण के पश्चात फतेह मारे गए और मुगलों ने चित्तौड़ पे जो है आक्रमण स्थापित कर लिया, आक्रमण कर लिया या कब्जा कर लिया। जैसे ही कब्जा होता है तो Akbar आसफ खां को जिम्मेदारी देता है। आसफ खां इसका बहुत इंपॉर्टेंट आदमी है। आसफ खां ने बहुत सारा एक्सपेडिशन किया है, याद रखिएगा इसको। आसफ खां को कह दिया कि तुम इसको संभालो और मैं आगरा की तरफ निकलता हूँ। राणा उदय सिंह ने उदयपुर को अपनी राजधानी बनाया तथा मृत्यु होने तक मुगलों का संघर्ष करता रहा। जहां अरावली की तरफ से वहां से लड़ाई शुरू किया, आखिर राजा है भाई, लड़ेगा ना, लड़ना तो ज़रूरी है, तो उधर से ही लड़ाई शुरू किया और अंतिम जिंदगी में मरते मरते दम तक संघर्ष करता रहा। लिखिएगा, Akbar जयमल एवं फतेह के पराक्रम से प्रभावित होकर आगरा के किले के प्रवेश द्वार पर हाथी पर बैठा हुआ जयमल और फतेह की आकृति बनवाया, जिसे बाद में औरंगजेब द्वारा तुड़वा दिया गया। अब देखो, जयमल और फतेह जो है ये भी तो ऐसा नहीं हल्का फुल्का तो था नहीं, तो जयमल और फतेह ने भी काफ़ी अच्छी लड़ाई लड़ी थी। और Akbar इससे इतना प्रभावित हुआ कि जब आगरा पहुंचा तो आगरा का जो किला वो बनवाया था उसका जो प्रवेश द्वार था वहां पर जो एक तरफ जयमल को और एक तरफ फतेह को बनवाया, हाथी पर बैठा हुआ। सोचो, प्रभावित था तब ना, जब आप मतलब अच्छे रहते हैं और आप प्रभावित करते हैं तो दुश्मन भी जो है, दुश्मन भी आपको अपनी नज़र में रखता है। तो आगरा के किले के प्रवेश द्वार पर जयमल और फतेह का जो फोटो लगवाया हाथी पर बैठा हुआ, लेकिन बाद में औरंगजेब आपको पता ही है, औरंगजेब ने तुड़वा दिया। ठीक है, चलिए आगे लिखते हैं। अभी हम लोग क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में ही पढ़ रहे हैं, उसको फॉलो करते रहिएगा आप भी। एक्सपेडिशन ऑफ रणथंभौर, पैड पर लिखने में नहीं बनता है, इतना खराब हैंडराइटिंग नहीं हमारा, आप लोग मजाक मत उड़ाना। एक्सपेडिशन ऑफ रणथंभौर, यह लिखिएगा पंद्रह सौ उनहत्तर, fifteen hundred and sixty nine में जो है यहाँ पर आक्रमण हुआ है। और यहाँ का जो शासक है, रूलर है, वह इंपॉर्टेंट है, उसका नाम है सुरजन रॉय। इसमें लिखिएगा यहाँ पर शाही सेना का, शाही सेना बोले तो यहाँ पे शाही कौन है, यहाँ पे मुगल है शाही। तो यहाँ पर जो शाही सेना का नेतृत्व है वह भगवान दास और मान सिंह। मान सिंह वही जिनकी बुआ से शादी किया था, कौन थी बुआ? हरखाबाई ना, तो उनसे शादी किया था। तो भगवान दास और मान सिंह ये दोनों मिल करके, इन दोनों मिलकर के जो है रणथंभौर पे आक्रमण करवाया इन दोनों से। सुरजन रॉय ने आत्मसमर्पण कर दिया और अकबर उसे शाही सेना में भर्ती कर लिया। यह बेसिक बात है, इतना लिख लीजिएगा। अकबर की यही चालाकी है, यही डिप्लोमेसी है, राजपूतों को राजपूतों के खिलाफ लड़वाया। अभी भी कई जगहों पे होता है, लोग आपस में ही लड़ते रहते हैं, बाकी जिसको मजा लेना है वो लेते रहता है। आगे लिखिएगा expedition of Kalinjar, Kalinjar 1569, 1569। Kachhwaha prince तो हम लोग पहले पढ़े ही ना। एक्सपेडिशन ऑफ कालिंजर में लिखिएगा कॉन्टेम्प्ररी जो रूलर है उसका नाम है राजा रामचंद्र, राजा रामचंद्र। इसमें लिखिएगा यहाँ पर जो है सेना का नेतृत्व किया है मजनू खां ने और काक्षा, मजनू खां काकशात इसी का नाम है, इसने सेना का नेतृत्व किया। यहाँ पर भी कालिंजर के शासक राजा रामचंद्र ने आत्मसमर्पण कर दिया। बाद में जो है मजनू खां को जो है कालिंजर का सूबेदार बना देता है अकबर। आगे लिखिएगा expedition of Jodhpur and Bikaner, expedition of Jodhpur and Bikaner, यह लिखिएगा 1570, 1570 एडी में जोधपुर का राजा मालदेव एवं बीकानेर का राजा राय सिंह ने राजा भगवान दास के माध्यम से अकबर की अधीनता स्वीकार कर ली। भगवान दास, आपको पता है भगवान दास और मान सिंह एक ही साथ गए थे, तो यह अकबर का कोर आदमी है, विश्वासी आदमी है। तो उसी को बुला करके देखा कि इससे पहले कि कुछ लड़ाई हो, भगवान दास को बुलाया, बोला बोल दो अकबर को जा करके कि हम मिलना चाहते हैं, उनके शासन काल में ही हम शासन करेंगे, अंदर में रह करके करेंगे, बोल दो लड़ाई झगड़ा नहीं करने के लिए हमसे। तो भगवान दास को मीडिएटर बना करके इन लोगों ने अकबर की अधीनता को स्वीकार कर लिया।
अगला पॉइंट लिखिएगा, 1570 में ही जैसलमेर के राजा लहर राय ने भी अधीनता स्वीकार कर ली। जैसलमेर, एक्सपेडिशन ऑफ जैसलमेर करके भी आप अलग से लिख सकते हैं, लिख लीजिएगा एक्सपेडिशन ऑफ जैसलमेर, यह भी 1570 की बात है। 1570 में यहाँ के जो शासक हैं उसे राव कहा जा रहा है। राव, राव पद है, जैसे ईरान में राजा को शाह कहते हैं, तो राव पद है, शासक, उसका नाम है लहर राय। इसने भी जो है Akbar की अधीनता को स्वीकार कर लिया 1570 में। तो अभी हम लोग 1570 तक पहुंचे हैं। आगे बढ़ते हैं। एक्सपेडिशन तो कम से कम पूरा कर ही सकते हैं, एक्सपेडिशन अभी और है, बहुत है, कम से कम तो अभी 2 3 4 पेज और होगा ही, बट चलने देते हैं। आप लोग कहो तो इसको करेंगे। मोहम्मद एहसान, आप तो काफ़ी देर पर आए हो साथी, आप पहले काफ़ी कमेंट करते रहे हैं, आपको हार्दिक शुभकामनाएं भाई साहब। आप बहुत अच्छा प्रयास करते हैं, मुफ्त में आप बहुत बड़ी-बड़ी चीज़ें देते हैं। मैं आपसे विनम्र निवेदन करता हूं कि टेस्ट सीरीज़ भी आप लेते रहा कीजिए यदि आपको संभव हो तो। उत्तर प्रदेश में आई हुई वैकेंसी डिग्री कॉलेज की तैयारी कराएं, आप उस पर भी कृपया आदि कर सकते हैं, तो आधुनिक के लिए विशेष रूप से। हाँ बहुत शुक्रिया। लेकिन आपने जो कहा कि, अ, मैं मुफ्त में कराता हूँ, मुफ्त में कहाँ करवाता हूँ? आपसे मैंने टाइम लेकर इतना कमेंट लिखने के लिए आपको मजबूर तो किया, तो फिर मुफ्त कहाँ रहा कुछ? आप लिख रहे हो, यही मेरी उपलब्धि है ना, मुफ्त तो कुछ है नहीं, आप भी तो हमको बहुत कुछ दे रहे हो, तो ऐसा कुछ नहीं है, मुफ्त में कुछ होता नहीं। चलिए thank you so much, आप अप्रिशिएट करते हो हमेशा। बट मैं अकेले हूँ, मेरी कोई टीम नहीं है कि मैं उसे कह दूँ कि यार आप क्वेश्चन तैयार करो, 100 क्वेश्चन यहाँ से यहाँ से। ऐसा मुझे जो कुछ भी मैं करता हूँ वो मुझे खुद से करना पड़ता है। तो अब देखता हूँ मैं, मैंने अभी 160 क्वेश्चन लगभग है, कहीं मैं किताब से एक से लेकर के आया हूँ और उसका मैंने, अ, मैं डिस्कशन करवाऊँगा, हो सकता है कल ही परसों दिल्ली सल्तनत पे वो होगा लगभग। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग पढ़ करके आइएगा दिल्ली सल्तनत, तब उस पर चर्चा करेंगे, नहीं तो फिर ऐसे आकर के आप देखते रहेंगे। लिखिएगा expedition of Mewar and the war of Haldi Ghati, expedition of Mewar and the war of Haldi Ghati, इसमें लिखिएगा रूलर का नाम महाराणा प्रताप सिंह है, आपको पता होगा, नाम से अनभिज्ञ नहीं होंगे आप लोग। प्रणाम ज्योति। कैपिटल लिख लीजिएगा कुंभलगढ़, कुंभलगढ़। एंड यहाँ पर जो सैन्य नेतृत्व है, मिलिट्री का जो नेतृत्व किया है, उस व्यक्ति का नाम है राजा मान सिंह, उस व्यक्ति का नाम है राजा मान सिंह। पहला पॉइंट लिखिएगा, बदायूनी ने जो इस युद्ध में भाग लिया था अपनी पुस्तक मुंतखब उत तवारीख में हल्दी घाटी की लड़ाई का विवरण प्रस्तुत किया है। बदायूनी भी यहाँ पे था लड़ाई में।
तो बाद में आगे चल करके वह जो किताब लिखता है मुंतखब उत तवारिख, उत तवारिख, इसमें हल्दी घाटी के लड़ाई का जिक्र करता है। कौन? मैं तो नहीं कर रहा हूं, बदायूनी करता है। और बदायूनी जो है आगे चल करके अकबर का सबसे विरोधी आदमी हो जाएगा। उसका अकबर के दौर का यदि क्रिटिक्स ढूंढेंगे तो सबसे बड़ा वही है, बदायूनी है। इसलिए अकबर के शासनकाल का इतिहास पढ़ने के लिए यदि आप अबुल फजल को प्रेफर करते हैं तो अबुल फजल के अलावा आप बदायूनी को भी प्रेफर करिए। उस दौर के क्रिटिक्स को जरूर पढ़िए, किसी भी दौर का क्रिटिक्स को, वो आपको एक नया एंगल देगा, डिफरेंट एंगल से सोचने के लिए। क्योंकि आप जो आदमी प्रशंसा करना कितना आसान काम होता है, लोग प्रशंसा करते रहते हैं, आलोचना करना थोड़ा बड़ा मुश्किल काम होता है। इसलिए निंदक नीरे राखिए, ऐसा करके कबीर का दोहा आप लोग को याद आ गया होगा। क्यों अभी वापस हिस्ट्री पे आते हैं हम लोग। प्रतिद्वंदी सैनिकों के बीच मुठभेड़ 18 जून 1576 को हुई, जिसमें महाराणा प्रताप हार गए और भागकर अरावली पहाड़ी में शरण ले लिए। बट मुगलों के विरुद्ध वहां से भी उन्होंने अपने संघर्ष को, अपने लड़ाई को जारी रखा। और नेक्स्ट पॉइंट, अकबर के काल तक मेवाड़ पर पूरी तरह मुगलों का आधिपत्य नहीं स्थापित हो सका। मेवाड़ से चूंकि लड़ाई चलता रहा तो पूरी तरीके से कभी भी डायरेक्ट कंट्रोल में मेवाड़ आया ही नहीं अकबर के पूरे शासनकाल तक, 1605 एडी तक की बात हो रही है। नेक्स्ट लिखिएगा एक्सपेडिशन ऑफ गुजरात, उसमें लिखिएगा 1572 से 73, 1572 से 73 इसमें लिखिएगा शासक हैं मुजफ्फर शाह तृतीय, मुजफ्फर शाह थर्ड। टाइम लिख लिया आपने, लिखिए अकबर यहाँ पर जो है सेना का नेतृत्व स्वयं किया था, वह खुद ही लड़ने के लिए गया था, खुद ही सेना का नेतृत्व किया। और अकबर जब खुद लड़ने चला गया, जब आसफ खां को भेज रहा था तब लोग आत्मसमर्पण कर दे रहे थे, और यहाँ पर तो बादशाह खुद चले गए, तो आत्मसमर्पण नहीं करेंगे, आत्मसमर्पण कर दिया डर से। तो आत्मसमर्पण के पश्चात गुजरात से उसको बहुत कुछ मिला भी। एक सेकंड रुकिए। तो आत्मसमर्पण के पश्चात गुजरात से जो है बहुत कुछ मिला, किसको? अकबर को। जैसे कि लिखिएगा मिर्जा अजीज कोका को उत्तरी गुजरात तथा इत्तेमाद खां को दक्षिणी गुजरात का सूबेदार अपॉइंट किया। मिर्जा अजीज कोका नवरत्न में इसका एक है भाई। मिर्जा अजीज कोका को जो है उत्तरी गुजरात का और इत्तेमाद खां को दक्षिणी गुजरात का जो है शासक बना देता है कि भाई आप यहाँ पर रूल करो। नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा, इसके बाद अकबर ने खंभात एवं सूरत पर भी आधिपत्य स्थापित कर लिया और उसके तत्पश्चात वह आगरा वापस लौटा। तत्पश्चात आगरा वापस लौटा। चलिए यहाँ तक हो गया। तो आगे अगला एक्सपेडिशन आप लोग लिखते चलेंगे तब, ऐसे आप सुनोगे फिर भूल जाओगे, लिखते चलेंगे तो ज़्यादा दिनों तक याद रहेगा, तभी पढ़ने का कोई मतलब है, नहीं तो फिर आप ऐसे देखो भूलते जाओ, देखो भूलते जाओ। अकबर को वापस आते ही मात्र छह महीने के बाद गुजरात में फिर से विद्रोह हो गया, क्योंकि अकबर ने ठीक है लड़ाई तो किया वहां खुद जाकर, लेकिन खुद वहां पे रूल नहीं किया। किसको बैठा दिया था? मिर्जा अजीज कोका को और इत्तेमाद खां को। तो गुजरात का लोकल आदमी उसके साथ एडजस्ट नहीं कर पाया था, वहां पे विद्रोह होना ही है, और जो पहले से जो शासक है उसका अपना बेस रहेगा कि नहीं, तो अपने लोगों के माध्यम से उसने फिर से विद्रोह करवा दिया। तो 23 अगस्त, यानी आज कितना अगस्त है, आज 13 होगा, तो आज से ठीक 10 दिन बाद जो है अकबर 1573 ईस्वी में विद्रोहियों का जो भी रिवोल्ट कर रहे थे वहां पर, उनका दमन करने के लिए अकबर गुजरात का दूसरा अभियान पर निकल जाता है और विद्रोहियों को इस बार मार कर इतना पिलपिला देता है कि फिर बचता नहीं है। और मारने के बाद मिर्जा अजीज कोका को फिर से गुजरात का सूबेदार बनाता है, फिर से ट्रस्ट करता है धोनी की तरह कि कई बार परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहा रोहित शर्मा का, लेकिन धोनी ने ट्रस्ट किया कि नहीं नहीं अगली बार ठीक हो जाएगा, अगली, अगली बार ठीक हो जाएगा। और आज रोहित शर्मा देख लो, उनका क्लास ही अलग है। आगे लिखिएगा, विंसेंट स्मिथ ने अकबर के द्वितीय गुजरात अभियान को ऐतिहासिक द्रुतगामी आक्रमण बताया, fastest, fastest invasion of history. पूरे हिस्ट्री में इतना ज़्यादा फास्टेस्ट इन्वेजन नहीं हुआ है, यह ऐसा विंसेंट स्मिथ ने कहा है, वी ए स्मिथ ने। किसके बारे में? अकबर के दूसरे गुजरात अभियान के बारे में, जो 23 अगस्त 1573 को किया गया। आगे लिखिएगा, 1573 यानी 1573 एडी में स्थापित मुगल आधिपत्य अस्थायी नहीं था, बल्कि समय समय पर मुजफ्फर शाह तृतीय विद्रोह करता ही रहा। वो भाग जा रहा, वो मराएगा तब ना, जब तक वो मराएगा नहीं तो अपना आदमी से तो विद्रोह करवाता ही रहेगा। अगला लिखिएगा, पंद्रह सौ चौरासी एडी में मुजफ्फर शाह थर्ड बंदी बना लिया गया और उसे कैद खाने में ही गला काटकर आत्महत्या कर ली। ठीक है, वह खुद से, अरे तो बड़ा मजबूत आदमी है भाई, पंद्रह सौ चौरासी में जो है कैद खाना में अपना गला काट कर आत्महत्या कर लेना है तो बहुत बहुत हिम्मत वाला काम है।
चलिए यहाँ तक यदि आपको समझ में आया तो ठीक है, फिर आगे हम लोग बढ़ते हैं, बढ़ना चाहिए। आगे लिखिएगा, आप लोग एक बार बताइए, जितने साथी अभी तक बने हुए हैं वो बताएं कि आगे इसमें बढ़ें या वीडियो को पाउज करें, अगले क्लास में हम लोग कवर करेंगे। ज़्यादा बोरिंग हो रहा है या फिर ज़्यादा मतलब टफ लग रहा है तो फिर इसको स्टॉप कर सकते हैं, अगले क्लास में कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। जल्दी से आप लोग बता दो, क्या इसे रोकना है या कंटिन्यू करें? अरे आप लोग सच में अभी तक लिख रहे हो क्या? आप लोग बताओगे नहीं? कोई तो बोलो, क्योंकि एक घंटा बीस मिनट ऑलरेडी हो चुका है। यदि इसको आगे बढ़ाना है तो आप लोग बताओ, अदरवाइज इसको स्टॉप करते हैं, कल इसको कवर करेंगे। आगे बढ़िए, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मेरा मन नहीं भरता है पढ़ाते पढ़ाते, थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा और कर लिया जाए। लिखिएगा, अगला अभियान बिहार एवं बंगाल पे expedition of Bihar and Bengal. कितना नंबर था मैं भूल भी गया। Expedition of Bihar and Bengal लिखिएगा। यहाँ का शासक कॉन्टेम्प्ररी रूलर जो है उसका नाम है दाऊद। पॉइंट लिखिएगा, दाऊद ने अपने नाम का खुतबा पढ़ाया तथा सिक्कों पर भी अपना नाम अंकित करवाया था। अगला पॉइंट, अकबर ने मुनीम खां को 1574 में, अकबर ने मुनीम खां को 1574 एडी में दाऊद के विरुद्ध भेजा, दाऊद के विरुद्ध भेजा और खुद 1575 एडी में विद्रोह के दमन के लिए पटना पहुंचा। दाऊद खां पटना छोड़कर बंगाल भाग गया और मुनीम खां दाऊद का पीछा करता रहा। देखो तो एक्सपेडिशन बेसिकली 1574 में हुआ, भेजा मुनीम खां को, नहीं पकड़ा गया तो 1575 में खुद जाता है अकबर। जब पता चला कि पटना पहुंचा अकबर तब वह भाग करके बंगाल चल गया। कौन? यहाँ का शासक जो है दाऊद। फिर मुनीम खां को पीछे लगा दिया कि जहाँ जहाँ जाता वहाँ वहाँ पटक के मारो, जहाँ पकड़ा है वहीं पे कूट डालो, निकल गया।
अगला पॉइंट लिखिएगा, 1575 एडी में बंगाल के तुर्कोई नामक जगह पर पराजित होकर उड़ीसा की तरफ भाग गया। 1575 में जो है पकड़ा गया मुनीम खां से, कहाँ में? तुर्कोई। तुर्कोई एक जगह है वेस्ट बंगाल का, और यहाँ पर वो हार गया और डर से भाग गया कहाँ? उड़ीसा, कि भैया ये ले जाएगा पकड़ के अकबर के सामने। अब अकबर का मूड के ऊपर डिपेंड करता है, कटा भी सकते हैं, इसीलिए वो खुद भाग करके निकल गया। 1575 में वह आत्मसमर्पण भी कर दिया। और लिखिएगा 1575 एडी में मुनीम खां की मृत्यु हो जाने पर बंगाल में पुनः अव्यवस्था फैल गई। 1575 में बंगाल गया, उसको पकड़ के कूट तो दिया, मार भी दिया, वो भाग भी गया और मुनीम खां को सौंप भी दिया गया बंगाल अकबर के द्वारा, लेकिन वह खुद मर गया। तो फिर से अव्यवस्था जो है, एनार्किज्म जो है, अनार्की जो है वह इस्टेब्लिश हो गया कहाँ पर? बंगाल में। Then लिखिएगा अकबर ने 1576 एडी में खान ए जहां हुसैन और टोडरमल को भेजा। खान ए जहां हुसैन, खान ए जहां हुसैन और टोडरमल आपको पता ही है, इतना इंपॉर्टेंट व्यक्ति है अकबर के शासनकाल का। इन दोनों को भेजा कि जाओ वहाँ पर दाऊद जो है अभी भी फरफरा रहा है, एक बार तो आत्मसमर्पण किया लेकिन वो फिर से फरफरा रहा है, तो जाओ एक बार देख करके आओ। तो इन दोनों को भेजा गया देखने के लिए, देखने के लिए भेजा गया तो फिर इन दोनों ने मिल करके जो है उसको भर पेट कूटा, और ऐसा कूटा कि लड़ाई चलता रहा 3 साल तक, 1580 तक लड़ाई जो है चलता रहा। और 1580 में जो है फाइनली बंगाल जो है मुगल साम्राज्य के अंतर्गत हो गया। बंगाल जो है मुगल साम्राज्य के अंतर्गत हो गया। तो आपसे पूछा जाए कि बंगाल फाइनली किस ईयर में मुगल साम्राज्य के अधीन हुआ, तो आप कहेंगे कि 1580 में हुआ था सर। सर नहीं, मैंने एग्जाम में जो एग्जाम में जहाँ हो गए वहाँ पर, मुझे क्यों बताओगे। आगे लिखिएगा अगला काबुल। इसमें बहुत लंबा है यार, इस कितना करेंगे हम लोग। साउथ का एक्सपेडिशन भी है ढेर सारा, चलो करते हैं इसको। एक्सपेडिशन तो एटलीस्ट ख़त्म करते हैं, नहीं तो ऐसे फिर धीरे धीरे पढ़ेंगे तब तो फिर पढ़ते रह जाएंगे। लिखिएगा Kabul expedition, expedition of Kabul में लिखिएगा 1581 एडी। इसमें लिखिएगा यहाँ के शासक हैं हाकिम मिर्जा, हाकिम मिर्जा। इसमें लिखिएगा यहाँ पर सेना का नेतृत्व मान सिंह ने, मान सिंह ने, भगवान दास ने, और सैयद खाना ने, इन तीनों ने मिलकर किया। 1581 में यहाँ पे आक्रमण हुआ। लिखिएगा, मिर्जा हकीम ने अधीनता स्वीकार कर लिया और राज्य का सूबेदार उसकी बहन बख्तुलीसा बेगम को, बख्तुलीसा बख्तुलीसा बेगम को बना करके जो है आगरा वापस आ गया। और 1585 में हकीम मिर्जा जो है वह मर जाता है, तो इसको फिर मुग़ल अंपायर में मिला लिया जाता है और काबुल का जो है हेड वह मान सिंह को अपॉइंट कर दिया जाता है मुग़लों के द्वारा, अकबर के द्वारा। एक्सपेडिशन ऑफ कश्मीर लिखेंगे, इसमें लिखिएगा 1585 से 86। इसमें लिखिएगा यहाँ का शासक है यूसुफ खान। कश्मीर पर विजय प्राप्त कर काबुल प्रांत का एक सरकार बना दिया गया, ये भी लिख लीजिएगा। चलिए आते हैं कश्मीर के बाद हम लोग जो है सिंध लिखिएगा। यहाँ पर रोक दिया जाए क्या? चलिए, मुझे लगता है यहाँ पे जो है डेढ़ घंटे का लेक्चर हो गया है तो काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, इसको हम लोग यहीं पे स्टॉप करते हैं। अगले लेक्चर में जो है आगे हम लोग सिंध से आक्रमण करते हुए आगे की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। चलिए इसको यहीं पे स्टॉप करते हैं। आप लोग जल्दी से यह बता दो, एक दो मिनट और यहाँ पे लाइव रहेगा, इसके बाद हम लोग इसको अलग करेंगे। आप लोग जल्दी से यह बता दीजिए कि आज का लेक्चर जो है आप लोग को समझ में आया या नहीं आया। मतलब समझ में आ रहा है, समझ में तो आना ही चाहिए, नहीं का सवाल पैदा नहीं होता है। बट आप लोग बताओ आज का लेक्चर कैसा लगा, आगे इसको प्रोसीड करना चाहिए, आगे क्लास इसको कंटिन्यू करें, और कितने लोग कल आ रहे हैं ये बता दो, क्योंकि यार डेली क्लास लाइव होता है तो कम से कम आप लोग तो डेली पढ़ सकते हो लाइव। रिकॉर्डेड वीडियोस पढ़ने में आप एक बार प्लान करते हो कि रिकॉर्डेड वीडियोस है, फिर वहाँ पे जाना, फिर उसको पढ़ना। लाइव में आप कब एक घंटा निकल जाता है आपका पढ़ते पढ़ते आपको पता नहीं चलता है, राइट। तो लाइव में आप लोग आकर के पढ़ाई कीजिए। चलिए इस वीडियो को यहीं पे पाउज करते हैं, है ना, इसको रोकते हैं, कल हम लोग बात करेंगे। तो जो साथी नए आए हैं उनका उनसे रिक्वेस्ट है कि कल जब आप चैनल पे आएँ तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दें, ताकि वो भी हमारे साथ जुड़ सकें, वो भी हमारे वीडियो का फ़ायदा उठा सकें, वो भी पढ़ सकें, वो भी अपना जे आर एफ क्रैक करें मेरी तरह, आपकी तरह, और आप भी क्रैक कीजिए और अच्छे से जिस किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं आप उसको क्रैक कीजिए। तो चलिए फिर जल्दी से आप सभी लोग एक बार जो है थंब दे दें ताकि इसको जो है वीडियो को पॉज करें। Thank you आप सभी को इस, अ, वीडियो में हमारे साथ जुड़ने के लिए। ठीक है गाइज, ऑल द बेस्ट रखते हैं। Good night, good night, good night everyone. इसको मैं आ रही हूँ सर कल। हाँ हाँ बिल्कुल आइए, आप जो भी सीरियस कैंडिडेट हैं पढ़ना चाहते हैं वही आएँ, क्योंकि यहाँ पर तो ऐसा कुछ है नहीं कि मैं जोक सुना रहा हूँ तो वो आएँगे तो उनको तो दिक्कत होगा। जो सीरियसली पढ़ने वाले हैं वो आएँगे तो उनको फ़ायदा मिल पाएगा। चलिए गाइस रोका जाए।